स्वागत है दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल Nivesh Tips में।
दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकलकर सामने आई है, जो कि सीनियर सिटीजन्स के लिए एक बड़े तोहफे की तरह है। जी हाँ दोस्तों, दो बड़े तोहफे पोस्ट ऑफिस की तरफ से एक साथ दिए गए हैं। ये दोस्तों गवर्नमेंट द्वारा अपडेटेड है और पोस्ट ऑफिस ने भी अपनी वेबसाइट पर और दोस्तों वैसे भी डायरेक्टली आप इनका लाभ ले सकते हैं। पहला बेनिफिट क्या है कि जो लिमिट थी दोस्तों पंद्रह लाख रुपए के इन्वेस्टमेंट की S C S S scheme के अंदर, अब उसे बढ़ाकर तीस लाख रुपए कर दिया गया है। दूसरी तरफ जो पहले इंटरेस्ट रेट 7.4% होता था, अब उसे बढ़ाकर 8% कर दिया गया है। तो दोस्तों मैं पहले आपको कैलकुलेशन करके दिखा देता हूं कि कितना पैसा जमा करने के बाद में हमें कितना पैसा मिलेगा। मिनिमम आप एक हज़ार रुपये से इस स्कीम की शुरुआत कर सकते हैं और मैक्सिमम आप तीस लाख रुपए तक दोस्तों इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मान लीजिए आप एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करके छोड़ते हैं तो पाँच साल तक आपको हर तीन महीने के बाद में दो हज़ार रुपये मिलते रहेंगे। यहाँ दो तरीके की फैसिलिटी देखने को मिलती है, या तो आप हर तीन महीने के बाद में अपना बढ़ा हुआ पैसा ले लें या फिर आप मैच्योरिटी पर एक साथ अपना बढ़ा हुआ पैसा ले लें। तो अगर आप हर तीन महीने में अपना बढ़ा हुआ पैसा लेंगे तो दो हज़ार रुपये आपको मिलेंगे हर तीन महीने के बाद में अगले पाँच साल तक, या फिर आपको चालीस हज़ार रुपये टोटल इंटरेस्ट मिलेगा पाँच साल के बाद में, क्योंकि इसका जो मैच्योरिटी का पीरियड है वो पाँच साल का है। अब दोस्तों मान लीजिए आप इसके अंदर कर देते हैं दो लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट, तो उस केस में ये अमाउंट दोस्तों बढ़कर डबल हो जाता है। अस्सी हज़ार रुपये आपको फाइनल मैच्योरिटी पर मिल सकते हैं पाँच साल के बाद में, या चार हज़ार रुपये आपको हर क्वार्टर मिलते रहेंगे अगले पाँच साल तक। अब दोस्तों जो भी पैसा आप जमा करेंगे ये पैसा आपको पाँच साल के बाद में जूँ का तूँ वापस मिल जाएगा। अब मान लीजिए आप इसके अंदर कर देते हैं पाँच लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट, तो दस हज़ार रुपये आपको हर तीन महीने के बाद में मिलते रहेंगे। या तो आप दस हज़ार रुपये इस तरह से लेते रहें या फिर आप टोटल इंटरेस्ट एक साथ दो लाख रुपए ले सकते हैं, तो मैच्योरिटी पर आपको सात लाख रुपए का अमाउंट प्राप्त हो जाएगा। अब इसी तरह से अगर हम कर देते हैं इसके अंदर मान लीजिए तीस लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट, तो तीस लाख रुपए जमा करने के बाद में साठ हज़ार रुपये आपको हर तीन महीने के बाद में मिलते रहेंगे अगले पाँच साल तक। चाहे तो आप ये ऑप्शन चुन लें या फिर आप अगर चाहें तो अपना बढ़ा हुआ पैसा एक साथ भी ले सकते हैं। अगर आप एक साथ अपना पैसा लेंगे पाँच साल के बाद में तो आठ परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से बारह लाख रुपए आपको बढ़कर मिलेंगे और फाइनल मैच्योरिटी पर आपको बयालीस लाख रुपए दोस्तों प्राप्त हो जाएंगे। अब इसकी अगर मैं बेसिक जानकारी बताऊं तो कोई भी इंडियन सिटीजन जिसकी एज सिक्सटी प्लस है वो इस स्कीम का लाभ ले सकता है। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम इसका नाम है, जो कि पोस्ट ऑफिस के अंदर चलाई जाती है।
इसमें मिनिमम आप एक हज़ार रुपये जमा कर सकते हैं और मैक्सिमम दोस्तों तीस लाख रुपए अब इसके अंदर आप जमा कर सकते हैं। जो भी पैसा आप इसके अंदर जमा करेंगे उसे आप छूट के दायरे में भी ले सकते हैं अगर पचास हज़ार रुपये से कम का दोस्तों इंटरेस्ट होता है सालाना बेसिस पर। इसी तरह से अगर आप फिफ्टीन जी और फिफ्टीन एच फॉर्म फिल कर देते हैं तो आप टी डी एस से भी दोस्तों इसके अंदर बच जाते हैं। अगर आप पहले ही पैसा निकाल लेते हैं पाँच साल से पहले, तो एक से दो साल के बीच में अगर आप अपना पैसा निकालेंगे तो टोटल जमा पैसे पर आपको वन पॉइंट फाइव परसेंट का डिडक्शन लगेगा। और अगर आप दो साल से लेकर पाँच साल के बीच में पैसा निकालते हैं तो एक परसेंट का आपको दोस्तों चार्ज लगेगा। आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। धन्यवाद।